आज मैं शेयर करने जा रही हूँ एक महीना तक ख़राब ना होने वाली मिठाई। सबसे पहले हमें एक तार का चाशनी बना लेना है, एक कप चीनी तो आधा कप पानी। आप चाहे तो थोड़ा सा फूड कलर मिला सकते हैं। तो लीजिए, चाशनी है बिल्कुल रेडी। अब इसको बस हल्का सा ठंडा करना है, पूरा नहीं। उसके बाद इसमें मिलाना है मिल्क पाउडर। मैंने इधर एक कप करीब मिल्क पाउडर का इस्तेमाल किया है। थोड़ा थोड़ा डाल के अच्छे से मिक्स करना है। अब इसके अंदर मैंने मिलाया है वन टेबलस्पून करीब घी और बस वन फोर्थ कप करीब मैदा। आप चाहे तो थोड़ा और भी मैदा का यूज़ कर सकते हैं। तो लीजिए, तो हमारा मिक्सचर है बिल्कुल रेडी। अब इसे एक थाली में ट्रांसफ़र कर लेना है जिस पे मैंने घी लगा के रखा था, अच्छे से सेट कर लेना है। गर्मा गर्म ही इसे कट करना है। तो हमारा सुपर टेस्टी milk barfi है बिल्कुल रेडी। एक महीना तक इसे रख के आप खा सकते हैं। बच्चों से लेके बड़े तक सब किसी को ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगा। एंजॉय।